जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको यहाँ पर बता क्या रहा हूँ, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो गाइस यहाँ पर मैं आज के इस video में बताऊंगा sajeev aur nirjiv के बारे में। तो यहाँ पर मैं बहुत ही बारीकी से बताऊंगा, हालांकि यह जो टॉपिक है बहुत बड़ा नहीं है, हर आदमी को पता होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो sajeev aur nirjiv के बारे में, अब ज़रूरी नहीं कि हर इंसान को पता होता है गाइज, सीरियसली मत लेना यार, किसी को नहीं भी पता होता है। ओके, तो आज के इस video में हम यही जानेंगे। अगर इंग्लिश में बात करें तो living and nonliving, तो यही हम आज के इस video में जानने वाले हैं। तो मेरे प्यारे एक भाई भाई हैं जिनका नाम मैं लास्ट में बताऊंगा, वे कहे थे कि यार sajeev aur nirjiv समझा दीजिए, तो उनका नाम आप जान लीजिए पहले ही। तो यहाँ पर उनका नाम जो है रितु जीव नाम के कोई मेरे प्यारे भाई हैं, जो कहे क्या है कि sajeev aur nirjiv बता दे भैया। तो मैं इनका ही कमेंट लेकर के इनका कमेंट का जवाब बहुत ही शानदार तरीके से दूंगा और बहुत ही कम शब्दों में। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, मैं sajeev का परिभाषा बहुत ही आसानी से लिख दिया हूँ और आप यहाँ पर समझने का बहुत ही आसानी से प्रयास कीजिए, क्योंकि आज मैं जो बताऊँगा ना यार, ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे। और हाँ गाइस, समझना और ना समझना तो सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से मैंने लिख क्या रखा है sajeev, और sajeev का जो इंग्लिश होता है वो क्या होता है, living होता है। ओके, तो इतना आ, इतना दूर तो आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। और यहाँ पर अगर आप समझेंगे तो मैंने यार लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर समझो। तो यहाँ पर अगर आप समझेंगे तो लिखा हुआ है गति, प्रजनन, वृद्धि, पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, ये सब होना चाहिए तभी आपको कहलाएंगे sajeev. अब मैं आपको क्लियर क्या कर रहा हूँ कि इन सब चीज़, यहाँ पर जितने भी पदार्थ है, जितने भी चीज़ें हैं, अगर इन चीज़ें में से अगर कोई भी चीज़ अगर किसी में होता है तो वो समझिए कि वे क्या हैं, sajeev हैं। ओके, क्या आपको बात मेरी यहाँ तक सुनाई पड़ रही है कि इन सभी चीज़ों में से, यहाँ पर गति, प्रजनन, वृद्धि, पोषण, शोषण, उत्सर्जन, इन सभी चीज़ों में से अगर कोई भी चीज़ अगर आपके पास या किसी के पास है तो समझिए कि वो आपको क्या है, sajeev है। ओके, तो गाइस यहाँ पर अब मैं आपको समझाता ये हूँ कि गति, प्रजनन, वृद्धि, पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, ये सब आखिर है क्या। तो बातों पर ध्यान दीजिएगा, आप इजीली यहाँ पर समझ पाएंगे। अब गति क्या होता है, एक जगह से दूसरे जगह जाना। अगर कोई भी व्यक्ति या कोई भी चीज़ एक दूसरे, एक जगह से दूसरे जगह खुद ब खुद स्वयं चले जाता है तो समझिए वो क्या है, एक sajeev है। और इसके बाद आ जाता है हमारा प्रजनन। प्रजनन अब क्या है, तो प्रजनन यानी बच्चों का जन्म देना, ठीक है, तो बच्चों का जन्म देना, ठीक है। और इसके बाद आ जाता है हमारा वृद्धि। वृद्धि यानी छोटे से बड़े होना, छोटे से फिर बड़े होना, और उससे बड़े बड़े होना, बढ़ते जाना, बूढ़ा होकर मर जाना। ओके, और इसके बाद आ जाता है हमारा पोषण। अब ये पोषण क्या है, तो भोजन खाना क्या कहलाता है गाइस, पोषण हमारा कहलाता है। तो कोई भी भोजन हम खाते हैं तो यानी इजीली समझे तो खाना खाना क्या कहलाएगा आपको, पोषण कहलाएगा। और इसके बाद हमारा आ जाता है श्वसन। अब ये श्वसन क्या है, तो श्वसन आप ऐसे समझिए, सांस लेना आपको श्वसन कहलाता है, यानी सांस में हम क्या लेते हैं, तो सांस में वायु से ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को हम छोड़ते हैं, तो ये आपको क्या कहलाएगा, श्वसन। और इसके बाद हमारा आ जाता है उत्सर्जन। तो उत्सर्जन हमें तो पोषण के ही भाग में पढ़ना था, तो लेकिन उत्सर्जन मैंने यहाँ पर भी लिख दिया है। तो उत्सर्जन आखिर होता क्या है, तो उत्सर्जन होता है कि किसी भी चीज़ को, गंदे पदार्थ को निकालना। तो ये सब आप इजीली यहाँ पर समझ पाएँ। इन सभी चीज़ों में से अगर कोई भी चीज़ अगर किसी के पास है तो समझिए कि वो क्या है, सजीव है। ओके, तो यहाँ पर बहुत ही आसानी से आप समझ पाएंगे। और बात आती है अब इसका एग्जाम्पल क्या क्या हो सकता है सजीव के, तो आप यहाँ पर बहुत ही आसानी से समझ पाएंगे। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, गाय, भैंस, बकरी, कुत्ता, सियार, लोमड़ी, शेर, पेड़ पौधे। ये सब में से अगर कोई भी चीज़ इन लोगों में प्यारा सा होता है तो गाइस समझिए कि ये क्या है, सजीव है, क्योंकि गति तो सब में होता है। तो ये सब क्या है, तो आप और यहाँ पर आपको समझ ये आ रहा होगा कि यार पेड़ पौधे में तो गति नहीं होता है, तो फिर भी ये सजीव है। जी हाँ, आपको सजीव है, क्योंकि ये सांस भी लेते हैं, भोजन भी बनाते हैं और ये वृद्धि भी करते हैं और प्रजनन भी करते हैं। तो ये आपको क्या है, ये भी आपको सजीव है। मैंने आपको बताया भी क्या था कि इन सभी चीज़ों में से अगर कोई भी चीज़ अगर किसी के पास है तो समझिए कि वो क्या है, सजीव है। ओके, अगर आपको सजीव अगर आ गया तो समझिए कि निर्जीव बहुत ही आसान है, ठीक है, बस इसका उल्टा ही है और कुछ नहीं है। और यहाँ पर इजीली आप समझ पाएंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है निर्जीव, यानी कह सकते हैं नॉन लिविंग, तो यहाँ पर आप समझ पाएंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है क्या कि आप देखिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है गति, प्रजनन, वृद्धि, पोषण, श्वसन। श्वसन हालांकि गलत लिखा चुका है तो आप यहाँ पर घबराइएगा मत। और आगे यहाँ पर उत्सर्जन, ये सब नहीं होना चाहिए, तो समझिए कि वो क्या है, आपको निर्जीव है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं जैसे कुर्सी, टेबल, पंखा, घर, कलम, कॉपी, ईंट, मिट्टी, बालू इत्यादि, ये सब क्या है, आपके निर्जीव है। तो आप इजीली अंतर समझ गए दोनों में क्या अंतर है, सजीव और निर्जीव में क्या अंतर है। अगर आपसे पूछ दिया जाए तो आप इजीली इसको लिख दीजिएगा, आपको नंबर फुल और फुल यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या मेरी दी हुई जानकारी आपको थोड़ा सा भी समझ आ गया हो ना यार, तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहो। और कोई दिक्कत हो ना तो नीचे यार लिखना ज़रूर, ठीक है। तो चलो यार मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट दिन और नेक्स्ट वीडियो के साथ और नेक्स्ट टॉपिक के साथ।